ਸਾਡੇ ਨਾ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ।
ਖੜਾ ਕਰ ਸਰ ਜੀ ਆਇਤ ਲਿਖੀ ਹੋਣੀ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਓ।
ਸਾਡੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ।
यार ये ना इससे कह दो कि ये कमीज इसे उतार।
लेकिन ये ऐसी नहीं, ये काफ नहीं है, नुक्ते नहीं है।
अच्छा जी, आप ऐसा मशवरा दिया, आप कहते हैं इसके ऊपर अब ये एफ आई आर काटनी चाहिए।
जी, काटनी चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल। इसने मुशाबहत
और एफ आई आर की एफ आई आर की भारत की आनी चाहिए ताकि कल को अगर फर्ज
Quran के साथ इसने मुशाबहत इख्तियार करता हुआ सूट पहना और जो बे- बेअदबी है।
Quran की आयात की मुशाबहत
जी हाँ, एक सरकारी गुनाह है, एक सरकार का गुनाह है। ये सरकार का गुनाह, इस्लामी गुनाह है, ये सियासी गुनाह है। लिहाजा इसने Quran के साथ मुशाबहत रखते हुए सूट पहना जो कि नहीं पहनना चाहिए। इससे अ, क्या कहते हैं, इस्लाम के या Musalmano की बहुत दिल आज़ारी हुई।
अपना हाल ये है कि मिलाद के जुलूस के अंदर हजारों बंदा होता है और जैसे ही जोहर की नमाज का वक्त होता है 99% लोग अपने घरों को लंगर और न्याज लेके चले जाते हैं, मस्जिद में 1% लोग भी मुश्किल से जाते हैं। और थोड़ी देर पहले लग रहा होता है कि इस वक्त दुनिया में अगर सबसे बड़े आशिकान रसूल हैं तो वो इस मजमे के अंदर मौजूद है। दूसरी तरफ 10 मुहर्रम के जुलूस के अंदर लग रहा होता है कि आज अगर कोई भी यजीद सामने आएगा वो बचेगा नहीं, क्योंकि ये आशिकान हुसैन निकले हुए हैं। और जैसे ही ज़ोहर असर की नमाज का वक्त होता है और वो उन जुलूसों के दौरान ज़ोहरैन की नमाज पढ़ाते हैं ना, तो 99% लोग साइड पे हो जाते हैं, साढ़े कपड़े पलीत ने, पलीत दो कपड़े पलीत ने, मुसलमान और कपड़े पलीत, और चंद लोग आपको नमाज पढ़ते हुए नजर आएंगे। ये प्रैक्टिकली Musalmano की हालत है। Quran की किसी बात के ऊपर अमल नहीं कर रहे। ये Quran का हुक्म था ना, सूरह रूम आयत नंबर 31, व अकीमुस्सलाह वला तकूनू मिनल मुशरिकीन। देखना, नमाज को कायम करना, मुशरिक ना हो जाना। Quran को आग तो Musalmano ने लगाई हुई है। Quran चीख चीख के कह रहा है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड में मुसलमान है, अल्लाह के यहां वो मुसलमान नहीं है। सही मुस्लिम में ये हदीस लिखी रह गई 246 कि बंदे के कुफ्र और ईमान, शिरक और इस्लाम के दरमियान फर्क ही नमाज है। ये हदीस मुस्लिम में ही लिखी रह गई कि इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जमात के साथ नमाज पढ़ना ये सुन्नत खुदा है, ये तुम्हारे नबी की वो सुन्नत है जो अल्लाह ने उन्हें अता की, अगर इसे छोड़ दोगे तो बर्बाद हो जाओगे। रसूलुल्लाह के जमाने में अगर कोई बीमार भी होता और दो बंदों के सहारे मस्जिद में आके नमाज पढ़ सकता तो उसकी कोशिश होती कि मैं मस्जिद में जमात से नमाज पढ़ूं, कहीं मुझे मुनाफिक ना शुमार कर लिया जाए। जमात छोड़ने पर रसूलुल्लाह के जमाने में समझा जाता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदा मुनाफिक है। सहाबा कराम को, अहले बैत को कब मालूम था कि ऐसी उम्मत भी आने वाली है जो आपसे बड़ा आशिक रसूल होने का दावा करेगी और नमाज एक नहीं पढ़ेगी।
तो वो कहते यार ये तो बड़ा आसान Islam है। तो ये हदीसें तो मुस्लिम शरीफ में लिखी रह गई, प्रैक्टिकली किसने अमल किया इसके ऊपर? ये हदीस तिरमिजी में लिखी रह गई कि हमारा और मुनाफिकीन का अहद नमाज की बुनियाद पे है, जिसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। हाँ, ये सहाबा कराम अलैहिम रिदवान का फतवा तिरमिजी में ही रह गया। अब्दुल्ला बिन शकीक ताबी कहते हैं कि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान तारिक सलाह के सिवा किसी की तकफीर नहीं करते थे, सिर्फ बेनमाजी को वो काफिर समझते थे, बाकियों को वो तमाम गलतियों के बावजूद मुसलमान तसव्वुर करते थे। अंदाजा करें, ये तिरमिजी में लिखा रह गया जनाब। हाँ, हम जब चीख चीख के ये बातें बयान करते हैं, लोग कहते हैं यार ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं, ये कहां पे लिखी हुई है? सरकार किताबों में लिखी हुई है। यही तो हम आपसे कह रहे हैं कि मरने से पहले ए मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। ये हदीस अबू दाऊद में ही लिखी रह गई कि बच्चा जब सात साल का हो जाए तो उसे नमाज का हुक्म दो, और ना पढ़े दस साल की उम्र में उसे सजा भी दो, और दस साल के बच्चों के बिस्तर भी अलग कर दो। ये अबू दाऊद में लिखी रह गई हदीस, अमल किसने किया? ये हदीस इब्ने माजा में लिखी रह गई कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए मुआज, अल्लाह के साथ शिरक ना करना, ख्वाह तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, सूली दे दिया जाए या आग में जिंदा जला दिया जाए, शिरक ना करना। ये पहली नसीहत। उसी हदीस में दूसरी नसीहत, नमाज ना छोड़ना। तुम्हारा अल्लाह के साथ अहद नमाज की बुनियाद पे है, अगर तुमने नमाज छोड़ दी तो अल्लाह का जिम्मा उठ गया तुमसे। और तीसरी चीज फरमाया, शराब ना पीना, ये तमाम बुराइयों की जड़ है। तो ये हदीसें तो लिखी रह गई सरकार। ये हदीस मुसनद अहमद में ही लिखी रह गई कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नमाज क़यामत के दिन नमाजी के लिए दलील, निजात और नूर होगी, और जो नमाज नहीं पढ़ता क़यामत के दिन ना उसके लिए कोई दलील होगी अल्लाह के हुजूर बचने की, ना निजात और ना कोई रोशनी, नूर जो पुलिस रात से गुजरने के लिए Quran में आया ना, वो नूर। और फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेनमाजी का हशर उसी हदीस में आता है, फिरौन, कारून और हामान और उमैया इब्ने खल्फ के साथ होगा। हाँ जी, कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है। महबूब तो पहले ही बता गए हैं कि बेनमाजी तेरा हशर तो फिरौन के साथ होना है, तेरा हशर कारून के साथ होना है, उमैया इब्ने खल्फ के साथ होना है।
और ये तो मैं आपको सिर्फ एक बात कर रहा हूं, अब अगर मैं Quran की तौहीद बयान करना शुरू करूं तो Quran के पहले सफे का टेस्ट दुनिया के करोड़ों मुसलमान पास नहीं कर सकते। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन, ये Quran में ही लिखा रह गया। माशाअल्लाह फजर की नमाज में ये पढ़ के निकलता है और मस्जिद के साथ जो दरबार है रेगुलरली हाजिरी दे के उस बाबे से भी मांग के घर आता है। तो क्या नमाज तू पढ़ी? तू मुसलमान है, तेरी हर नमाज की हर रकत में तू ये ना पढ़े तेरी नमाज ही नहीं होती। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन, अल्लाह इबादत भी तेरी करेंगे, दुआ भी तुझी से मांगेंगे, मदद भी तुझी से मांगेंगे। यहां मदद माना दुआ के है, लेकिन यहां मौलवियों ने फिर पट्टी पढ़ा दी, उनका नहीं जी नहीं जी अम्मी से रोटी ना मांगे। अंदाजा करें, अंदाजा करें Quran का मजाक उड़ा रहे हैं, हालांकि इन्हें पता है कि Quran में यह आयत मौजूद है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई में अलग रहो। Quran ने बताया है कि अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है। यहां इय्याका नस्ताईन में दुआ के एतबार से बताया जा रहा था कि गैरुल्लाह से नहीं करनी, ज़ाहिरी असबाब का तो Quran में हुक्म है, लेकिन देख लें। और फिर जिस शान से अल्लाह ताला ने सूरत नम्ल में जिक्र किया, हैरान कुन बात आपको बताऊं, अहले तशय्यो के हां सुबह शाम की दुआओं में सुन्नत अज़कार में सूरत नम्ल की आयत नंबर 62 पढ़ी जाती है, तर्जमा नहीं कभी किसी ने पढ़ा। और हमारे जिन स्टूडेंट्स ने पढ़ा जो शिया मकतब से ताल्लुक रखते थे, क्योंकि मैंने इस आयत को इतनी दफा कोट किया, उन्होंने कहा हम तो ये सुबह शाम पढ़ते हैं, तर्जमा पढ़ा तो उन्होंने कहा यार ये आयत पढ़ के भी सबसे ज्यादा शिरक हम कर रहे थे, क्योंकि उस आयत के अंदर क्या लिखा है, अम्मन युजीबुल मुत्तर्रा इज़ा दआ, भला बताओ कौन है जो तकलीफ में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुनता है, वयक्शिफुस सू, और उससे उसकी बुराई को, तकलीफ को दूर कर देता है, वयजअलुकुम खुलफाल अर्द, और तुम्हें अगलों का खलीफा करता है जमीन पर, तुम्हारे मां बाप के मरने के बाद तुम, तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी औलाद को। आइलाहुम अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद भी है? कलीलन मा तज़क्करून, लेकिन बहुत कम ही तुम नसीहत हासिल करते हो। बिल्कुल सदक़ल्लाहुल अज़ीम, बहुत कम लोगों ने नसीहत हासिल की। इस आयत में क्लियर कट लिखा है कि जो अल्लाह के सिवा किसी और से दुआ करता है गोया वो उसे खुदा बनाए हुए है। या अली मदद का मतलब सादा नहीं है, इसका मतलब है कि आपने मौला अली को अल्लाह के मुकाबले पर खुदा तसव्वुर कर लिया। नहीं जी, हम तो उन्हें अल्लाह का बंदा मानते हैं। नहीं जनाब, Quran तो ये कहता है कि अल्लाह का बंदा मान के या बगैर बंदा मान के, जब तुम्हारा यह अकीदा है कि अल्लाह के सिवा कोई तुम्हारी तकलीफ दूर कर सकता है, जी पीछे अल्लाह ही है। अच्छा अल्लाह पीछे रखने उसने, ये देखें हदीस में लिखा हुआ है नमाज का तरीका। और नहीं जी, हमारे इमाम साहब ने भी तो वही कुछ बताया ना, पीछे थे उथे भी नबी इस्लाम ने, नबी इस्लाम पीछे रखने के लिए, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं, अल्लाह पीछे रसूल पीछे, आगे तुम्हारे बाबे। इज्जतें अवेल की हैं तुमने अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, चंदे खाए हैं तुमने रसूलुल्लाह के नाम के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सवारियां सवार की हैं तुमने मक्के और मदीने के नाम के ऊपर, और गद्दारी की है अपने दीन के साथ। मिंबरों पे चढ़ के कहते हो Quran और हदीस डायरेक्ट ना पढ़ना, गुमराह हो जाओगे। वाह, ये कोई यहूदी या नसरानी आके बात करे हम मुंह तोड़ दें। तेरा मुफ्ती हर जुम्मे को खड़ा होके कहे कि Quran और बुखारी डायरेक्ट ना पढ़ना, गुमराह हो जाओगे। असल जो चोर छुपा हुआ है ना वो तेरे अंदर छुपा हुआ है। जो ये उलमा है, शयातीन, जिन्नात और इंसानों में से शयातीन, जो तुम्हें ये कह रहे हैं Quran हदीस डायरेक्ट ना पढ़ना, गुमराह हो जाओगे, और तुम कहते हो मुफ्ती साहब ने फरमा दिया। सुभान अल्लाह। दुनिया में अगर कोई मुफ्ती साहब लंबी दाढ़ी और पगड़ी और हाथ में तस्बीह के साथ आपको कोई दो नंबर चीज दे दें, आप एक स्त्री खरीदने के लिए जाएं अपने कपड़े करने के लिए, और उस पर जाली मोहर लगा के वो बंदा आपको वो स्त्री दे दे और आपको बाद में पता चल जाए इसने धोखा किया है, तो आप क्या कहेंगे? मुफ्ती साहब ने फरमा दिया स्त्री शरीफ। आप गुस्से में भरे हुए जाएंगे और कहेंगे कि तू दाढ़ी रख के बेईमानी कर रहा है, कहेंगे ना। तो ये दाढ़ी वाले जो मौलवी मेंबरों पे चढ़े हुए झूठ सिखा रहे हैं आपको, इनको कभी आपने कहा नहीं? आप फर्क देख लें, जहां आपकी दुनिया का नुकसान होता है ना, ना आपको मुफ्ती की दाढ़ी नजर आती है, हो सकता है आप जाके आग लगा दें उसकी दाढ़ी कोई, लेकिन जहां आपका दीन का नुकसान हो रहा है आप कहते हैं मुफ्ती साहब ने फरमा दिया। वहां लाख चीखते रहे कि यार ये मुफ्ती साहब आपको अपने बाबों का दीन बता रहे हैं, किताबों में दीन कुछ और लिखा हुआ है, टस से मस नहीं होते। तो ये Quran की तौहीद का टेस्ट नहीं थे पास कर रहे। एक जाहिल से जाहिल मुसलमान को भी ये बात समझ आनी चाहिए कि बारिश कौन बरसाता है? अल्लाह। ड्यूटी किसकी है? फरिश्तों की। क्या हम बारिश फरिश्तों से मांगेंगे या अल्लाह से? तो बात खत्म हो गई जी। ड्यूटियां ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਜੀ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀਆਂ, और ਛੱਡ ਦਿਓ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ, किधर मर गए हो बाबे कि आज हजारों एकड़ के ऊपर यूट्यूब की जो हार्ड डिस्क रखी हुई है उनके ऊपर रसूलुल्लाह के खिलाफ गुस्ताखाना वीडियोस रखी हुई है, बाबे किधर मर गए? निगाह मार के क्यों नहीं डिलीट करवाते?
वो बाबा जी कहा करते थे ना जी उम्मत मर जाए, इमाम मालिक फरमांदे ने कि हुजूर दियां गुस्ताखियां हो रही ने और उम्मत जिंदा है, बदला नहीं लैंदी।
इमाम मालिक फरमाते सन फिर उम्मत जिंदा क्यों है? फिर मर जाए सारी, फिर मर जाए सारी, पूरी आलम इस्लाम इस वक्त या तो मर जाए, या तो मर जाए सारा आलम इस्लाम, या फिर हुजूर की इज्जत पर पहरा दे। बस दो बातों में से एक बात है, बस या सारा इकट्ठा होकर मर जाए तो या फिर फ्रांस को जवाब दे।
मैंने कहा था बाबा जी रुक जाओ, सब्र करो, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। उम्मत बाद ही मरे, पहले तेरे बाबे क्यों नहीं मर जाते बाबिया, जिन्हां दियां ड्यूटियां सन गौस कुतुब अब्दाल, उन्होंने अपने नबी का कलमा नहीं पढ़ा हुआ, वो किधर मर गए जो कल तक अपने मुरीदों को यूं देख के तो जला के राख कर देते थे, आज इतने बेगैरत हो गए कि वो यूट्यूब से वीडियोस नहीं डिलीट कर सक रहे। ले जाओ अपने बाबे तो, किसी काम में नहीं निकले। पहले वो मरन ना, उम्मत तो बेचारी कुछ कर नहीं सकती, बाबों के पास तो इतने राइट्स हैं। ओ बाबा लभो जिदी ड्यूटी है उत्थे, जिथे हार्ड डिस्क पई ने उत्थे जिस गौस की ड्यूटी है उन्होंने लभो जरा, उस ते मैं 295 सी लवावांगा। उम्मत मर जाए, तेरे बाबे ना मर जान, उम्मत मर जाए। उम्मत नूं ते तुसी मिसगाइड कीता है, शिरक में डबो दिया। ओ जी लाहौर हजार साल तू बाबा बैठे है ते पाल रहा लोगों नूं, छੱਡ दे, आ चंदे बंद कर देना गौरमेंट, कुत्ते फिरनगे दरबारां उत्ते तुहाडे, सफाई करने वाला कोई नहीं होगा, बंद कराओ आज चंदे। बाबा पाल रहा है, तुहाडे चंदे ते पलदे ने ते तुसी कहते हो बाबा पाल रहा है। शर्म की कोई इंतहा होती है। वैसे तो कहते हो हम सुन्नी है, सुन्नी वो होगा जो बुखारी मुस्लिम के तरीके के मुताबिक जो रसूलुल्लाह के अहादीस नकल हुई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफ़ुल यदैन करेगा, या सुन्नी वो होगा जो अपनी पब्लिक को ये झूठ मशहूर करेगा कि जी बगले च बुत रख के आंदे सन तां रफ़ा यदैन होंदा सी। वाह वाह, जिस शख्सियत के साथियों में सैयदना उमर, सैयदना हमजा, सैयदना अली जैसे दलेर और अल्लाह के शेर हों, उत्थे लोग बुत रख के ते हुजूर दे पीछे आके खलोंदे सन। अब गल करने वाली करो कोई, सब कुछ झूठ निकलिया तुहाडा। आप लोग दुश्मन है इस्लाम के, इससे बड़ी क्या दुश्मनी होगी जो लोगों को कहता है Quran और सुन्नत से जोड़ो, उसको कहते हैं जी ये लोगों को गुमराह कर रहा है, हमारे बुजुर्गों से हटा रहा है। जी बिल्कुल एलानिया मैं कहता हूं कि मैं आपके बुजुर्गों से आपकी पब्लिक को हटा रहा हूं, इसलिए नहीं कि अपने साथ जोड़ूं, क्योंकि ना तो मेरी कोई चंदा बुक, ना मेरा कोई मदरसा, हाँ ना मेरी कोई मस्जिद, चंदे आपको दें, नमाजें आपके पीछे पढ़ें। हम तोड़ रहे इसलिए नहीं है, आपके बुजुर्ग वैसे इसलिए तोड़ते थे कि किसी से तोड़ के अपने साथ जोड़ें। असल में ना इन्होंने यही जुर्म किया, ये समझते हैं दूसरे भी यही कुछ करते हैं।
बंदा खुद चोर है ना, दूसरे ही समझता है। ये आप सही कह रहे हैं, ये ऐसे ही होता रहा है। लेकिन आज जो शख्स आप पे अल्लाह ताला ने मुसल्लत किया है ना, ये शख्स आपके बुजुर्गों से तोड़ के अपने साथ नहीं जोड़ रहा, ये उसके साथ जोड़ रहा है जिसकी कब्र मदीने में है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। ये नबी मोमिनीन की जानों से बढ़ के उन पे हक रखते हैं और नबी की बीवियां उम्मत की माएं हैं और नबी उम्मत के रूहानी बाप। हम तो उस शख्सियत के साथ जोड़ रहे हैं। तो दुश्मनी की आप लोगों ने Quran के साथ, सुन्नत के साथ। और मैं हैरान होता हूं कि Quran हकीम वो किताब जो हमारी किताब जिंदगी थी, इसके साथ इन्होंने कैसे कैसे मिथ्स मशहूर कर दी। बस सिर्फ इसका काम रह गया मुर्दे बख्शवाना, जो साबित ही कोई नहीं। Quran का काम रह गया है अदालतों के अंदर Quran पे हलफ दे के झूठ बोलना। Quran का काम रह गया है कि बच्ची की शादी हो तो नीचे से उसे गुजार देना। ये Quran का टोटल काम ये रह गया। Quran इसलिए नाजिल हुआ था यार, एक गैर मुस्लिम भी आपको खत लिखे ना, इमिग्रेशन के कागज आ जाए ना फ्रेंच के अंदर, इंग्लिश के अंदर, और आपको ये जुबानें ना आती हो तो दस बंदे ढूंढते फिरते हैं कि यार बताओ क्या लिखा हुआ है। और अल्लाह की किताब कभी उसको तर्जमे से पढ़ने की कोशिश ही नहीं की, जबकि हर फिरके का तर्जुमा मौजूद है। देखें, झगड़ा तब था जब आप कहते हैं कि Engineer साहब खुद तर्जुमा दे रहे हैं। लोग मेरे बारे में कहते हैं ना कि ये उलमा से दूर कर रहे हैं। सरकार बिल्कुल उलट बात है, मैं उलमा के आपको करीब कर रहा हूं, लेकिन मसला यह है कि मैं एक आलिम के आपको करीब नहीं करता, मैं कहता हूं सबकी बात सुनो। हाँ, वो इसको कहते हैं उलमा से दूर करना, वो कहते हैं सिर्फ हमारी सुनो। क्या मैंने कभी किसी को कहा कि आप मेरा Quran का लिखा हुआ तर्जुमा पढ़े? ना मैंने कोई लिख के आपको दिया। मैंने हमेशा कहा कि बरेलवी हो तो अहमद बरेलवी का तर्जुमा पढ़ लो। चंद एक जगह पे इख्तलाफ हो सकता है ना। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन का तर्जुमा उन्होंने या शेख अब्दुल कादिर जिलानी मदद तो नहीं किया हुआ। देवबंदी हो अशरफ थानवी का तर्जुमा पढ़ लो। कौन सा दुनिया का देवबंदी आलिम है इंक्लूडिंग तकी उस्मानी साहब के, जो ये दावा करे कि मैं अशरफ थानवी से बेहतर Quran जानता हूं? तो हम तो कहते हैं कि आप इन बच्चों से ना Quran पढ़ें, इनके बड़े बड़े अब्बों से पढ़ें। और मुझसे वो टीएलपी वाले भाई ने जब इंटरव्यू किया कि जी आप अपना उस्ताद किसे मानते हैं, मैंने कहा मतलब बरेलवी को, मैंने उनसे पढ़ा हुआ है। अगरचे वो 1921 में फौत हो गए थे, मैं 1977 में पैदा हुआ हूं, लेकिन यकीनन वो Quran का तर्जुमा कमाई के लिए नहीं करके गए थे, उन्हें तो अरबी आती थी, तर्जुमा उन्होंने किया था मेरे लिए।
उर्दू तो मुझे आपसे भी ज्यादा आती है, जिस तरह सहाबा इकराम को लिखना पढ़ना नहीं आता था, लेकिन उनकी जुबान में Quran नाजिल हुआ तो उन्हें डायरेक्ट समझ आता था। खैर मैंने तो बाद में अरबी भी सीख ली है, अरबी ना भी सीखूं या कोई ना भी सीखे, उर्दू जुबान में जब कर दिया तो हम तो डायरेक्ट अहमद बरेलवी से तर्जुमा पढ़ रहे हैं, हम डायरेक्ट अशरफ थानवी से पढ़ रहे हैं, हम डायरेक्ट जूनागढ़ी से पढ़ रहे हैं, हम शिया के सैयद फरमान अली शाह से तर्जुमा पढ़ रहे हैं डायरेक्ट। तो तो शाही कोई नहीं, और ये आप खुद मानेंगे कि आप शाही कोई नहीं अपने बड़े बाबों के मुकाबले पे। तो ये तर्जुमे इन्होंने कमाइयों के लिए किए थे, ये तो कोई नहीं कहेगा कमाई के लिए किए, तो इसलिए किए थे कि पब्लिक को पता चले Quran में क्या लिखा हुआ है, वो आप पढ़ने नहीं दे रहे। वो हमारे एक शिया दोस्त हैं, आलिम दीन, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनका एक जुमला गोल्डन जुमला है। उन्होंने कहा कि आज कोई गैर मुस्लिम आके आपसे ये कहे कि मैं मुसलमान होना चाहता हूं या अभी हुआ हूं, मुझे बताएं मैंने Islam को स्टडी करना है कि Islam की मुझसे क्या रिक्वायरमेंट है, मेरा खुदा मुझसे क्या चाहता है, मेरा अल्लाह मुझसे क्या डिमांड करता है, तो आप उसे कौन सी किताब पढ़ने के लिए देंगे? तो सारों का जवाब ये होगा जी Quran पढ़ने के लिए देंगे। और आगे से वो गोरा ये पूछ ले कि भाई आपने भी इसी Quran को पढ़ के अपने अकीदे सही किए थे? हाँ, तो मुंह अड़ के बैठ जाओगे। इसका जवाब ये नहीं होगा कि मैंने नहीं, मेरे पुरखे जो भी किसी ने नहीं Quran तर्जमे नाल पढ़िया ऐसी अल्लाह के फजल नाल जदों दा उन्होंने कलमा पढ़िया हुण तक किसी ने Quran तर्जमे नाल नहीं सी पढ़िया। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूं, Quran का तर्जमा बमुश्किल दो ढाई सौ साल पहले किया शाह वलीउल्लाह देहलवी ने फारसी में, और उस वक्त भी कोई प्रिंटिंग प्रेस वगैरह नहीं थे, वो चंद लोगों तक ही पहुंचा। एक्चुअली अगर आप देखें तो इन पंद्रह बीस सालों में ज्यादा हुआ है कि सॉफ्टवेयर बने आम बंदों के हाथ में आए, वरना तर्जुमा Quran तो आपको मस्जिदों में नहीं मिलता था। ओ हाफिज Quran ने ना तर्जुमा पढ़ा हो तो और किसने पढ़ना है? हाफिज हाफिज बन के निकलते हैं, हाफिज नहीं हाफिज। उन्होंने नहीं Quran तर्जुमे से पढ़ा हुआ, और किसने पढ़ना है? और जिसके मां बाप ने उम्मीद लगाई है कि इन्हें सानू लै जाना है, किथे जिथे आप जाना सी। हाँ, तरावी के दिनों में थोड़ी थोड़ी दाढ़ी बढ़ा लेंगे तो जिस तरह जनाब ईद आएगी तो ओ पई ते दाढ़ी, और किस लिए? पैसे कमाने के लिए। मुफ्त कौन पढ़ाता है तरावियां, ठेके तो होंदियां ने। हाँ, ये Quran के साथ आप लोग कर रहे हैं। और Quran क्या कह रहा है? वऊहिया इलैया हाज़ल Quran लिउंज़िरकुम बिह वमन बलग। ऐ नबी तुम फरमाओ Quran मुझे अल्लाह ने इसलिए वही किया ताकि इस Quran के जरिए मैं तुम्हें भी तबलीग कर दूं और जिस तक ये Quran पहुंच जाए इस Quran के जरिए तबलीग करे। Quran तो ये कह रहा है, Quran तो कह रहा है वलक़द यस्सरनल Quran लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर। हमने Quran को समझने के लिए आसान कर दिया, है कोई नसीहत हासिल करने वाला?
Quran तो ये कह रहा है, Quran तो कह रहा है फज़क्किर बिल Quran मन यखाफु वईद, ऐ नबी Quran के जरिए तबलीग करें हर उस शख्स को जो अल्लाह की धमकी से डरता है। Quran तो ये कह रहा है। Quran तो सूरह स्वाद में कह रहा है कि Quran हमने इसलिए नाजिल किया कि इससे लोग नसीहत हासिल करें, इसकी आयात में तदब्बुर करें और अक्लमंद लोग इससे नसीहत हासिल करें। लेकिन आप लोगों ने क्या कहा कि Quran किस लिए नाजिल हुआ है? मुर्दे बख्शवाने के लिए। हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी सेंटर्ड अराउंड Quran है। आपका इंस्ट्रूमेंट ऑफ दावत Quran है। व ऊहिया इलैया हाज़ल Quran लिउनज़िरकुम बिह व मन बलग। ऐ नबी तुम फरमाओ Quran मुझे इसलिए वही किया गया ताकि इस Quran के जरिए मैं तुम तक बात पहुंचाऊं जिस तक भी पहुंचे। और वो देखें कैसी पहुंचाई है। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने हज्जतुल वदा के मौका पर फरमाया था, मैं तुम में एक चीज ऐसी छोड़ के जा रहा हूं जिसे पकड़ लोगे कभी गुमराह नहीं होगे, वो अल्लाह की किताब है। अच्छा, हज्जतुल वदा का जो खुतबा मुस्लिम शरीफ में आया ना, उसमें सिर्फ Quran का जिक्र है, हदीस सुन्नत का जिक्र नहीं है। क्योंकि सुन्नत को मानना Quran ही को तो मानना है, Quran ने नहीं कहा है ना, मैं युतिअ रसूल फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूलुल्लाह की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। ठीक है, एक हसन दर्जे की रवायत है हाकिम के अंदर, Quran और सुन्नत दो चीजें, लेकिन हज्जतुल वदा का जो खुतबा मुस्लिम शरीफ में आया उसमें सिर्फ Quran का जिक्र है, लेकिन वो लिखी रह गई मुस्लिम में हदीस। ये हदीस मुस्लिम शरीफ में ही लिखी रह गई कि अल्लाह ताला इस Quran की वजह से कौमों को उरूज देगा और जवाल देगा। वो जमाने में मुअज्जिज थे मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारिक Quran होकर। ये मुस्लिम शरीफ में हदीस लिखी रहेगी जी, ये मुस्लिम में ही लिखी रहेगी हदीस। अल Quran हुज्जतन लका औ अलैका, Quran क्यामत के दिन या तो तेरे हक में गवाही देगा या तेरे खिलाफ गवाही देगा जी। और वो खिलाफ जो गवाही है वो Quran में आ गई है, वो सिर्फ Quran नहीं, साहिब Quran भी। सूरह फुरकान आयत नंबर 30, वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल Quran महजूरा। और रसूलुल्लाह क़यामत के दिन शिकायत करेंगे कि ए अल्लाह, मेरी कौम ने Quran को पीठ के पीछे डाल दिया था। हाँ, हमें शफाअत रसूल का बताया गया जो बरहक है। आसा अन यबअसका रब्बुका मक़ामन महमूदा, कोई शक नहीं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें उनमें करे जिनको रसूलुल्लाह की शफाअत नसीब होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन ये तल्ख पहलू है कि नबी इस्लाम ने शिकायत भी लगानी है, जिसकी शिकायत लग रही होगी वो शफाअत किस मुंह से करवाएगा।
हम कह रहे हैं जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है, और महबूब पहले ही कह रहे हैं कि मैंने शिकायत लगानी है जिसने Quran को छोड़ दिया। महबूब तो रो रहे हैं इस बात के ऊपर। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं एक दिन नबी अलैहिस्सलाम मिंबर पे चढ़े और मैं ऑडियंस में नीचे बैठा हुआ था, तो रसूलुल्लाह ने कहा अब्दुल्ला हमारे करीब आओ। मैं करीब गया, कहा अब्दुल्ला हमें Quran सुनाओ। उनका या रसूलुल्लाह Quran तो आप पे नाजिल हुआ है। आपने फरमाया कि मुझे दूसरों से सुन के लुत्फ आता है। तो अब्दुल्ला इब्न मसूद कहते हैं कि मैं Quran हकीम पढ़ना शुरू किया और सूरह निसा की मैंने तिलावत शुरू की। आप शौक देखें कि सूरह निसा शुरू की उन्होंने, चालीस आयात पढ़ दी। नबी इस्लाम मिंबर पे बैठे हुए हैं और वो नीचे Quran तिलावत कर रहे हैं और हुजूर उसका लुत्फ उठा रहे हैं। और जब आयत नंबर 41 पे पहुंचे ना, फकैफा इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद, वो कैसा दर्दनाक वक्त होगा क्यामत का कि जब हम हर उम्मत में से एक गवाह को, उस उम्मत के पैगंबर को उठाएंगे। किस लिए? कि बताए कि उसने दावत का काम किया तो उसके अगेंस्ट उसकी उम्मत ने कैसा रिस्पॉन्स किया। वजिना बिका अला हाउलाइ शहीदा, और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको गवाह बनाकर उठाएंगे इनके ऊपर जिनमें आपको मबूस किया गया। बस ये आयत सुननी थी। उम्मत तो कहती है जो कुछ भी है महबूब की उम्मत से है, और महबूब क्या फरमा रहे हैं, अब्दुल्ला बस करो, अब्दुल्ला बस करो। कहते हैं मैंने निगाह उठा के हुजूर की तरफ देखा तो आपकी दोनों आंखों से ज़ारो कतार आंसू जारी थे कि मुझे अपनी उम्मत के खिलाफ Quran की इस आयत के तहत गवाही देनी पड़ेगी। हुजूर इसलिए रो रहे हैं कि मुझे गवाही देनी पड़ेगी कि मेरी उम्मत ने Quran को छोड़ दिया, मेरे दीन को पसे पुश डाल दिया, और उम्मत उम्मीद लगाई बैठी है हुजूर ने शफाअत करनी है। आप देखें कितना फर्क है। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो लोग ज़कात नहीं अदा करते अपने माल की, कान खोलकर सुन लो, ऐसा ना हो कि क्यामत वाले दिन किसी की गर्दन पे उसकी वो बकरी सवार हो जो बकरियों का रेवड़ उसने रखा हुआ है और उसने उसकी ज़कात नहीं दी, और वो मुझे पुकार रहा हो, अगिसनी या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मेरी मदद कीजिए, मैं तुम्हारे कुछ काम नहीं आऊंगा, मैंने जो कुछ बताना था दुनिया में तुम्हें बता दिया, आप हैरान होंगे, मैट्रिक में जब मैं पढ़ता था 1992 में, तो बरेलवियों की एक जमात थी अंजुमन तुलबा Islam एटीआई। उनका जो बैज होता था ना, उस पर लिखा होता था अगिसनी या रसूल अल्लाह। वो सीधा भी होता था, गोल भी होता था, ग्रीन कलर का और गोल्डन रंग का, अगिसनी या रसूल अल्लाह। काश उसके नीचे बुखारी और मुस्लिम की उस हदीस का नंबर लिखा होता जिसके अंदर ये जुमला आया है। हम तो उसको लेते थे या रसूल अल्लाह हमारी मदद करे, लेकिन ये जुमला तो नबी इस्लाम ने उम्मत के लिए टॉन्ट के तौर पे बोला हुआ है कि तुम तो मदद मांगोगे, मैंने तुम्हारे काम नहीं आना। क्यों? उस हदीस में अल्फाज है, मैंने तुम्हें दुनिया में बता दिया था, कहीं ऐसा ना हो कि किसी की गर्दन पे उसकी गाय सवार हो जिसकी उसने ज़कात नहीं दी, जब वो गाय चालीस के अदद को पहुंचे, यानी आम गाय की तो ज़कात नहीं है, और वो चीखें मारता हुआ कि अगिसनी या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मेरी मदद करें, मैंने तुम्हें दुनिया में अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया था, मैं तुम्हारे कुछ काम नहीं आऊंगा। फिर नबी इस्लाम ने ऊंट का सवार होने का जिक्र किया। तो अंदाजा करें, अल्लाह के नबी इस्लाम ने अपनी उम्मत को एक एक तफसील खोल कर बयान कर दी है, कोई कसम नहीं छोड़ी, खोल खोल कर बातें बयान कर दी हैं, किसी को वहम भी बाकी ना रहे। फिर भी उम्मत को ख्याल ना आए तो अलग बात। फिर हज्जतुल वदा से जो वापसी पे नबी इस्लाम ने गदीर का खुतबा दिया है, गदीर खुम का, सही मुस्लिम में ही ऊपर तले चार हदीस हैं, सिक्स डबल टू फाइव से सिक्स डबल टू एट तक। ऐ लोगो आगाह हो जाओ, मैं भी एक इंसान हूं, करीब है कि अल्लाह का कासिद यानी मौत का फरिश्ता मेरे पास आए और मैं उसकी दावत कबूल कर लूं। मैं अपने बाद तुम में दो भारी चीजें छोड़ के जा रहा हूं, उनमें से पहली चीज अल्लाह की किताब है, इसमें हदायत है, इसमें नूर है, ये अल्लाह की रस्सी है। हाँ, जो इसे पकड़ेगा हदायत पे होगा, जो छोड़ देगा गुमराह हो जाएगा। और ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं कि नबी इस्लाम फिर तरगीब दिलाते रहे, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब। जो Quran में आया था ना, वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, फिरकों में मत बटो, वो Quran है गदीर खुम की हदीस में। इसको वाइस वर्सा भी कर लो कि जो Quran को नहीं पकड़ेगा वो फिरकों में बट जाएगा, क्योंकि कॉमन बांड अल्लाह ने बता दिया, अल्लाह की रस्सी को पकड़ लो और फिरकों में मत बटो। इसका क्या मतलब है कि जो नहीं पकड़ेगा फिरकों में बट जाएगा, और वो हो गया। और फरमाया दूसरी भारी चीज मेरे अहलुल बैत है, मैं अपने अहलुल बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं, यानी मेरी वफात के बाद उनके साथ हुस्न सलूक करना। ये तीन दफा आपने जुमला बोला, लेकिन उम्मत ने ना Quran को पकड़ा और ना अहले बैत को जिंदा छोड़ा, बिल्कुल उलट उम्मत चली।
फिर बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी भी खुतबा देते थे ना, तो आप अलैहिस्सलाम मिंबर पे आके कहते थे, अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअ व कुल्ल बिदअतिन दलालह व कुल्ल दलालतिन फिन्नार। कुछ अल्फाज सुनन नसाई के, मेजर पोर्शन जो है वो सही मुस्लिम है। आगाह हो जाओ, सबसे बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है, सबसे हदायत याफ्ता रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। बदतरीन काम वो हैं जो दीन में खुद से जारी कर दिए जाएं, वो सारे काम बिदतें हैं और तमाम बिदतें गुमराहियां हैं और तमाम गुमराहियां जहन्नम में ले जाने वाली हैं। अंदाज़ा करें। और बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है। अब्दुल्ला इब्ने अबी औफा से किसी ने पूछा, जो रसूलुल्लाह की वफात के बाद 75 इयर्स तक जिंदा रहे, छियासी हिजरी में फौत हुए, कि बताएं कि रसूलुल्लाह ने अपना वसी किसी को बनाया था? तो उन्होंने कहा नबी इस्लाम ने हमें Quran के मुताबिक चलते रहने की वसीयत की थी। Quran वसी रसूल है, खलीफतुर रसूल है, वसी रसूल, जिसके ऊपर आज सुन्नी शिया दो फिरके बने हुए हैं। सैयदना अबू बकर खलीफतुर रसूल हैं सहाबा इकराम के इजमा के ऊपर, वसी रसूल नहीं। वसी रसूल Quran है, वसी रसूल ना सैयदना अबू बकर है ना सैयदना अली है, और वो नेचुरल है क्योंकि दो साल के बाद तो हज़रत अबू बकर भी फौत हो गए। हाँ, बारह साल के बाद सैयदना उमर भी शहीद हो गए, चौबीस साल के बाद सैयदना उस्मान भी शहीद, और तीस साल के बाद सैयदना अली भी शहीद, और आखिरी सहाबी अबू तुफैल आमिर बिन वासिला एक सौ दस हिजरी में नबी इस्लाम की वफात के सौ साल के बाद वो दुनिया से चले गए। उसके बाद इस प्लेनेट अर्थ पे कोई सहाबी नहीं है। नबी इस्लाम किसी सहाबी को भी वसी बनाते हैं तो मर तो उसने भी जाना था, ये जिंदा चीज छोड़ी। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, अल्लाह ने हर नबी को कोई ना कोई मुआजिज़ा दिया था और जितने लोग उस नबी पर ईमान लाते थे उसी मुआजिज़े की वजह से लाते थे। मुझे अल्लाह ने सबसे बड़ा वही का मुआजिज़ा दिया है Quran. मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूं सबसे ज्यादा मेरे उम्मती होंगे जन्नत में जाने वाले, क्योंकि मेरा मुआजिज़ा सबसे बड़ा है। हम्म, Quran की वजह से। और बुखारी मुस्लिम में आ गया कि जन्नतियों का निस्फ मेरी उम्मत से है, Quran की वजह से। जामिया तिरमिजी में, सुनन इब्न माजा में हदीस है, जन्नतियों की एक सौ बीस में से अस्सी सफ़े मेरी उम्मत से, Quran की वजह से। यानी Quran मतलब ये मुर्दों को बख्शने वाने की वजह से नहीं, नहीं सरकार अमल करने की वजह से। तो नबी इस्लाम का वसी, आपका खलीफा, आप अलैहिस्सलाम का इंस्ट्रूमेंट ऑफ दावत, हर चीज।